जब मैं रिसर्च कर रहा था, क्योंकि हमारे शो का उद्देश्य ये है कि हम जो इंस्पायरिंग स्टोरी लाते हैं कि वो गेम चंजेर इस लेवल पे पहुंचा कैसे, क्या उनकी जर्नी रही, तो उस जर्नी के तहत जब मैं देख रहा था आपके दादाजी का एक बहुत बड़ा इतिहास रहा है और बड़ा स्वर्णिम इतिहास रहा है, क्योंकि गुजरात असेंबली के वो डिप्टी स्पीकर भी रहे हैं और सेशन जज भी रहे हैं। ये आप कैसे देखते हैं कि जो आपके फैमिली है, इनफैक्ट आपके परदादा मोरबी के चीफ मेडिकल ऑफिसर भी रहे, तो your you have a very rich family background also. How do you look at it right now?
दो चीज़ें इसमें से उभर के बाहर आती है कि एक तो सबने समाज के लिए, सोसाइटी के लिए काम किया और ख़ास करके एजुकेशन और पढ़ाई पे हमारे परिवार ने बहुत ध्यान दिया, तो उसका फ़ायदा मेरे फादर को भी हुआ।
जी जी।
He was MSc in chemistry, he is MSc in chemistry. My mother is did her BCom BA honours way back in nineteen sixties. तो एंड ऑब्वियसली हमारे परिवार में हम सबकी पीछे पेरेंट्स का और फैमिली का यही था कि अच्छी पढ़ाई करोगे तो उसके रिजल्ट्स आपको अच्छे मिलेंगे और आप जो समाज की और सोसाइटी की सेवा कर रहे हो वो अच्छी तरह से कर पाओगे।
जानना चाहूँगा कि आपकी पैदाइश हुई मुंबई में, फिर आपने टेंथ तक की पढ़ाई करी वेरावल में, फिर आप, आप ट्वेल्थ की पढ़ाई करने के लिए आ गए अहमदाबाद, फिर आगे की पढ़ाई करने के लिए आप पहुंचे आनंद। इस जर्नी आप जब खुद पलट के देखते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है, क्योंकि आपने हर जगह कुछ ना कुछ समय जरूर बिताया हुआ है इंडियन ज्योग्राफी में, तो you understand that very well.
Small town Veraval में पढ़ने का फ़ायदा ये हुआ कि we got an opportunity to study from the early days in English medium school. तो हमारी इंडियन रेयॉन की इंग्लिश मीडियम स्कूल थी, मेरी मदर वहाँ पे टीचर और प्राइमरी सेक्शन की प्रिंसिपल भी रहा करती थी। तो you can imagine as a child <laughs> सभी टीचर्स आपको पर्सनल बेसिस पे जानते थे, तो वो एक अच्छा माहौल रहा एकेडमिक्स का।
<laughs> शिक्षा का माहौल, यस
फिर आगे की पढ़ाई के लिए साइंस में वेरावल में सुविधा नहीं थी, सोमनाथ वेरावल छोटा शहर है, तो अहमदाबाद में जीएलएस स्कूल में पढ़ाई की।
जी
और उसके बाद दो अपॉर्चुनिटीज़ थी मेरे पास, आर्किटेक्ट बनने की, इंजीनियर बनने की या मैनेजमेंट में जाने की। तो तब बीबीए का जो कॉलेज है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी का, वो पायनियरिंग कॉलेज था इस क्षेत्र में, अच्छी फैकल्टी थी और वहाँ मैं, मुझे खुशी इसीलिए है कि वहाँ आने की वजह से मैंने मार्केटिंग, फिलिप कोटलर जो गुरु कहा जाते हैं मार्केटिंग के, उनका अभ्यास किया।
जी जी।